असलाम उलेकुम दोस्तों वेलकम टू वान न्यू वीडियो दोस्तों अलमीन गोट फार्म के एक नए वीडियो में आपका स्वागत है पहले के वीडियो में आपको काफी मजा आ रहा है जिसमें हमने काफी सारे बकरे दिखाए जो बेचने वाले बकरे हैं पलाई का काफी अच्छा कॉंसेप्ट बड़े बड़े अंडूल आपको देखने मिलने वाले एट अलमीन गोट फार्म असलाम उलेकुम भाई सबसे बहुत बहुत शुक्रिया पहले वीडियो में आपने काफी अच्छे बकरे भी दिखाए उनका रेट बताया ताकि लोगों को खुलासा हो जाए कि ऐसे कॉलिटी के बकरे क्या रेट में मिलते हैं बाज मरतबा लोग नहीं बताते हैं लेकिन आ बहुत बहुत सारे को अपने पास जी करिबन 60 परसेंट को आपने पास सही है आपके सोज़त का इंतेजार रहेगा लोगों का इन्शाला में विलकुल आसे मैं सब एक साथ दिखा नहीं सत्थे रहे तो तो बहुत एग्रेसिव है बहुत बहुत प्लेफुल बक्रे हैं क्या इसकी 36 है और वेट रहेगा 56 और यह चार दात पर है चार दात पर बक्रा है अश्याला बहुत अच्छा बख्रा बहुत बोटा बख्राइग और यह क्या कीमत में देना अपने को यह सिम्भी देंगे हम लोग 26 थाउजन में दोस्तों बख्रा आपके सामने है काफी एग्रेसिव है इसके लिए इसको बांगे रखा गया इसको सजा मिलिए चैरा मौरा द अश्याला बहुत ही अच्छा बख्रा प्राइज भी बताया भाई ने एक पहला बख्रादा अब दूसरा देखते हैं जिखता इदम कोटा करोली कोटा जैसा है लेकिन यह मालवा है और बहुत अग्रेसिव बहुत ज्यादा फेरी है है थाइट कम है लेकिन बख्रबानी के अब बहुत अच्छा बख्राइब बहुत अच्छा बख्राइब इसको शॉट है अग्रेसिन और इसका लोक और यह सब थोड़ी रस्ती डिली करके वहां लेकिए जोई इसको देखो च्टाइल देखो ऐसे बख्रों का ना चलने का स्टाइल होता है यूनीक इसका जालर देखो और इसका आगे का लूप देखो बकरा शॉट हाइट में है लेकिन इसका रुबाब जो आ रहा है ना वो यूनीक है इदम चमीलें स्टाइल में चलता है माशा अल्ला बोड़ी इदम बहुत स्कॉंग है इदम फिट बॉड़ी है गट्टू गट्टू इसा मालवा तो मैं पहली बार देखा जो करोली कोटा के कलर में मिक्स में है लेकिन बहुत शॉट हाइट है और अगर एक साल होकेंगे और वजन लेगा यह जब तब तो कुछ और ही दिखेगा यह पुरा गोल हो जाएगा और यह किते में देना चार है आप लो यह इसका आ करें हम लोग 29,000 लुपीज 29 और निगोशेट स्वाइटी हो जाएगा इसा सही है बख्रा चेक करें आप अपर यह यह बात बहुत रिजनेबल डेट में होई काफी सेफली होगा दोस्तों क्यूंकि जैसे भाई ने लास्ट वीडियो में बताया था अच्छा तो यह होगा कि अगर लोग यहीं पलाई पर रखें उनको क्योंकि सेट है यहां पर अल्डेडी है और फूरे सब वेक्सिनाइज हो जालर इसके बाल का जो लुट बन रहा है ना बहुत ही उन्यक बहुत ही बहुत ही उंदा बखरा है सारे बख्रे असी में वेक्स पर अपने जो आपने वीडियो चल आगे सब अपने शुपने वेक्स घुर अपने पर आगे वेक्स जिल्ट बखर संब बखर लेट अपने वीडियो से शुपन आगे सब अपने सुपर लिदर की सब करी देते हैं तो दो बकरे दिखा दिया आपने और दो आपके बकरे हैं वो मैं बताता हूं यह में को बकरा बहुत अच्छा लगा इसका स्लो मोशन वीडियो लोगों ने देखा होगा यह एक जगा रुपता नहीं है यह बहुत प्लेफुल ब का पालने के लिए चाहिए तो बहुत भाकरा करने में इससंगे बख इस वह वह बढ़िया चलताओ और बहुत मस्ती वाला क्रा यह बहुत जादा क्योंकि अभी दूप है और ठक जाते हैं बक्रे कब से अपने बाहर निकाल के रखें इसलिए लोग शांत हो गए बाकी आपने देखा स्लो मो बना बाकी चांद नियों अभी छोड़ेंगे अभी भागे गए यह कित्ते में देना भाय अपने इसका आस्टिंग भी कर रहे हम लोग 30,000 रुपे का बक्रा निकोशेट हो जाएगा सब्सक्राइब बहुत नायाब बक्रा है दोस्तों अगें मैं बोलूंगा यह बक्रा जब आप सामने भी देखेंगे आके बहुत अच्छा अगर आपको इसके वेट का हाइट का वीडियो चाहिए तो प्लीज डिस्क्र लेकिन दोनों का कलर सेम है वो चार दात पर था यह दो दात पर है वा यह कोई पाल था है वच्चा एक नंबर बच्चा है खाने में भी और जी यह बक्रा बने रहा है का सिंग इसके बोल्टाइब बिल्कु लागे शेव निकाले हुए इसका वेट है 50 किलो और यह किते में देना अपने को यह सिंबाई 24,000 यह भी बहुत अग्रेसियों बख्रा जैसे देख सकते हैं थोड़ा दर्सी लूज करके हैं इसका कलर में बहुत अच्छा नहीं पर भी कोई पालता है तो भी अच्छा है अगर किसी को चाहिए लिए दूसी जगा पर भी रखना है तो रख पचास किलो का बकरा असी किलो के आदमी को लेके जा रहा है जी सब्सक्राइब ने तो वह आपको ले जाएगा बहुत बहुत शुक्रिया भाई आप दोनों का माशाला आपके नंबर्स में डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं ताकि लोग आपसे कॉंटक कर लें हमारा फार सूरत से कितनी दूर है प्रॉपर सूरत से रेल्वे स्टेशन से अठारा किलोमेटर यह हाइवे से बहुत करें है नेस्नल हाइवे नंबर 48 जी जहां से दो किलोमेटर है और अपना गोगल मैपी भी अपना अलमी में है और सब्सक्राइब बहुत शुक्रिया भाई जान अभी नेक्स वीडियो में और भी कुछ बकरे देखेंगे अल्ला आफिस